कि दोस्तों नमस्कार माईसेल्फ अमिद्दुबे और आज एसलिपियस वेल्डेस प्राइविट लिम्टेट के डाइमंड कलब के तरब से मैं आप सारे लोगों का हरदी का मिंदन और स्वागत करता हूं आज की सिसन को सुरू करने से पहले मैं यह जानना चाहता हूं कि इस हौल में कितने ऐसे लोग हैं जो पहली बार इस ट्रेनिंग को अटेंड करने के लिए और मैं चाहूंगा कि जितने भी हमारे पुराने लोग हैं हमारे नए गेश्ट के लिए नए लोगों के लिए एक जोर प्रोडEक्ट अच्छा लगा हो, हो सकता है, किसी को प्याउट अच्छा लगा हो, या हो सकता है, कि आपको अपने दोस्तियार की बात अच्छी लगी हो, तो आप इस बिजनस में आ गए हैं, लेकिन अगर आ ही गह आ हैं, तो क्यों ने इस काम को थोड़ा सा सीख के इस काम की घहराई को समझ के इस बिजनस को अच्छे से किया जाए जनरली जब भी हम इस बिजनस में आते हैं तो हमारे धंदे में अलग अलग प्रोफेशन के लोग आते हैं जब एक Dr. हमारे प्रोफ़ेसर्ण में आता है, तो ये सोचता है, कि यहाँ अगर हमने आज बिजनस की सुरुआत कर दी, तो कल अगले दिन से लाइन लगा के, लोह कि हमारे पास लाइन लग जाने चीए, लोग आने चीए और हमारे प्रोड़क्ट लेके जाने चीए जबकि ऐसा होता नहीं एक इंजिनियर हमारे साथ जोईन होता है वो ये सोचता है कि अगर मैंने बिजनस की सुरुआत कर दिये तो अब 30 दिन तक अगर मैं यहां पे काम कर लूँगा तो महिने के लाश में 50 जा, 60 जार मेरी इंकमा जानी चीए जबकि ऐसा होता नहीं एक वकील वह ऐसी सोचता है एक टीचर यह सोचता है कि अगर हमने बिजनस की सुरुआत कर लिए तो कल से हमें स्टेज पे खड़ाओ के अपने लोगों को सिखा देना है लोग हमारे काम करेंगे हमारे घर में बैठे बैठे पैसे आ जाएंगे जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है मेरे दोस्त ये बिजनस कुछ अलग है आपने बिजनस को जोईन तो किया है जोईन करने के बाद आप में से बहुत सारे ऐसे लोग है जो मार्केट में जाते हैं लोगों से बात करते हैं अब जैसे इस बिजनस के बारे में बात करते हैं तो आपको मार्केट में लोग तरह तरह की बात करते होंगे कई लोग इस बिजनस को मेंबर बनाने का बिजनस करते हैं कई लोग इसको फसने फसाने का बिजनस करते हैं जब लोगों से बात की जाती है तो तरह तरह के लोग आपको तरह तरह की बाते बोलना सुरू कर देते हैं आपको समझाना सुरू कर देते हैं ये बास जस्ट वैसी होती है और अक्सा देखा गया है कि market में जाने के बार जब आप लोग की ना सुनते हैं लोग का rejection सुनते हैं तो 80% ऐसे लोग हैं जो 3-4 बर लोग की ना सुनने के बाद इस business को ही छोड़ देते हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं जो 4-5 ना को सुनने के बाद इस business से out हो जाते हैं लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं, हमारे और आपके जैसे, जो लगातार ट्रेनिंग प्रोगाम में आते हैं, जो लगातार इस ट्रेनिंग का हिस्सा बनते हैं, जो इस काम को सिखते हैं, तो जो ना को हां में कनवर्ट करने का जो टाइलेंट है, वो talent सिखाने का काम करता है ये Friday का training program इसलिए हर week में आपको इस training program के अंदर आना चाहिए हर week के अंदर आपको इस training को लेते रहना चाहिए market में तरह तरह के लोग हैं जब हम market में जाते हैं तो लोगों के अंदर से हमारे mind में बहुत सारी negativity आती है अब उस negativity को positivity में convert करने का जो काम है मेरे दोस्त वो काम ये Friday का training program करता है यही training program है जो आपके अंदर से लोग के ना के होँआ में convert करने की छमता आपके अंदर develop करता है इसलिए भी ज़रूरी है कई आसे लोग हैं जिन्होंने आज से पहले भी इस training को अलग-अलग टेहरी के लोग अलग-अलग बाते इस business को लेके बोलते है एक इंसान जब बाहर जाता है लोगों से मिलता है तो उसके दिमाग में तरह-तरह के बाते आती है तरह-तरह की चीज़े उसके दिमाग में आती है वो negative हो जाता है परिसान हो जाता है अगर सही समय पे आप ट्रेनिंग में नहीं आएंगे तो वो नेगेटिविटी आपको बिजनस से आउट कर देती है बिजनस से खतम कर जाती है इसलिए भी बहुत जरूरी है हमेशा लगातार जब भी आपको मौका मिले हर वीक के अंदर इस ट्रेनिंग को काम में आते रही है और सीख के इस बिजनस को करते रही है बोले जाता है इस दुनिया में कोई भी काम करने से ज़्यादा अच्छा है उस काम को अच्छे तरीके से सीख के करना अभी तक आपने इस काम को सीखा नहीं है इसलिए जब आप मार्केट में जाते हैं तो हमारी कहानी उस डॉक्टर की जैसी हो जाती है आप सबने सुनी होगी एक विटनरी डॉक्टर हुआ करते थे और डॉक्टर साहब फसूअ का हिलाज केया करते थे एक बार रात को कॉल आ गया डॉक्टर साब के पास, कि डॉक्टर साब हमारे घर में भैंस बीमार है, और वो भैंस प्रेग्नेंट थी, डॉक्टर साब अपना पूरा इंस्ट्रुमेंट लेके वहां पे पहुंचे, और जब पहुंचने के बार डॉक्टर साब ने देखा, उ उन्होंने बोला भैस को पटक दो, इसका मुझ फार दिया जाए और भैस के पेट तक मुझ से पेट के अंदर थे एक बड़ा सा पाइप उन्होंने गुसेड दिया, दवा को उस पाइप में डाला गया लेकिन भैस निगल नहीं रही थी, डॉक्टर साहब अंट्रेंड थे उ उल्टा फूक मार दिया, अब दवा जाना था भैस के पेट में, दवा कहा गया, बच्चा देना था भैस को अमन किसका कर रहा है, ऐसी होता है मेरे दोस्त, हम अगर बीना सिखे मार्केट में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, लोगों से वादसीत करते हैं, तो हम जाते हैं समझाने के लिए लेकिन लोग हमें उल्टा समझा के वापस भेज़ देते हैं और ऐसी लोग अक्सर जब इस ट्रेनिंग में नहीं आते वो इस काम को नहीं सिखते तो आदे अरे नॉलेज से जब लोगों में जाते हैं और जब उनको पांच दस लोग लगातारणा बोल देते हैं तो इस बिजनस से ही आउट हो जाते हैं इस बिजनस को ही टाटा बाय बाय बोल देते हैं इस बिजनस को करना ही छोड़ देते हैं इसलिए बहुत जरूरी है कि हर ट्रेनिंग को attend करके इस काम को आखिर करना कैसे है इसके बारे में नॉलेज लिया जाए इसके बारे में सीखा जाए मेरे दोस्त आप सब अलग-अलग प्रोफेशन से हैं कोई डॉक्टर से हैं, कोई इंजिनियर से हैं, कोई स्टुडेंट है तो आपने आज से पहले इस काम को सीखा नहीं है और किसी भी काम को करने से पहले जरूरी है उस काम को सीखना सचिन तेंदुलकर ने भी पहली बार छक्का मारने से पहले क्रिकेट खेलना सीखा होगा अमिता बच्चन जी ने भी एक्टिंग करने से पहले पहली बार एक्टिंग करना सीखा होगा लता मंगेशकर जी ने भी गाने से पहले गायकी सीखी होगी दुनिया का कोई भी काम बहुत असानी सी किया जा सकता है अगर उस काम को हम सीखते हैं तो ऐसे हमारा बिजनस भी है इस बिजनस को लेके मार्केट में जब आप जाते हैं लोग आपसे तरह-तरह की बाते करते हैं लोग निगेटी बाते करते हैं तो लोगों के ना को हां में कनवर्ट करना ये आप तभी सीख सकते हैं जब लगातार आप इस session में आते रहेंगे लगातार आप हर week के training program में आते रहते हैं दो-चार training में आने से नहीं होगा मेरे दोस्त बार-बार आपको इस training program में आना पड़ेगा क्योंकि हर बार जब आप आएंगे एक नई बाते आपको सिखने का मौका मिलेगा एक नई चीजे आपको सिखने का मौका मिलेगा और लागातार आपके दिमाग में जो इस business related doubts होते हैं जो questions होते हैं जो समस्याइं होती हैं इस training के माध्यम से आपकी धीरे धीरे खतम होती चली जाएगी और आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आप वहाँ से निकल के vistaiza पर आकिला वो को ट्रेनिंग करने लगे इसलिए जरूरी है हर week में इस training program को at sudo मेरे दोस्त जब market में आप जाते हैं इस industry के बारे में बात करते हैं तो लोग आप से इस industry के बारे multi बाते करते हैं कोई बोलता है मेंबर बनाने का बिजनस है कोई बोलता है ये फसने फसाने का बिजनस है कोई बोलता है पैसे लगाने का बिजनस है लोग को जोडने तोडने का बिजनस है तो सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि आखिर जिस इंडस्ट्री में हम काम करते हैं आखिर ये इंडस्ट्री है क्या चीज क्या काम है इस इंडस्ट्री का आखिर इस इंडस्ट्री में क्या करना होता है पहले इस इंडस्ट्री को समझना पड़ेगा मेरे दोश जिस इंडस्टी में हम लोग काम करते हैं उस इंडस्टी का नाम है डारेक्ट सेलिंग इंडस्टी ये एक बना-बनाया बिजनस कॉंसेप्ट है और ये सेम वैसी है जैसे आज मार्केट में आप एक ट्रिडिशनल बिजनस करते हैं बोला जाता है इड़ान्स मौका देती है कि अगर आप एक अच्छा प्रोड़क्ट मार्केट में बेचते हैं तो आपको एक मौका देती है कि अगर आपने इस प्रोड़क्ट को परमोट किया तो आपको भी एक अच्छी इंकम आ सकती है लेकिन सबसे इंपोर्टेंट ये है कि इस काम को हम करें क्यों आखिर हमारे जीवन में इस industry की जरूरत क्या है क्यों करें इस काम को बोले जाता है किसी भी काम को कैसे करना है इसको समझने से ज़्यादा important है इस काम को क्यों करना ये समझना है आज आप जितने भी लोग यहां पर बैठे हैं पैसा कमाना सबकी जरूरत है और पैसा कमाने के लिए आप लोग अपने जीवन में दो काम करते हैं या तो हम नोकरी करते हैं या तो हम बिजनस करते हैं अब नोकरी के लिए कुछ चीजे की जरूरत होती है जैसे आपको अच्छी नोकरी तभी मिलेगी जब आपकी education qualification बहुत अच्छी हो आपके अंदर talent हो लेकिन मेरे दोस आज हालात situation और condition ऐसी बनी हुई है कि आज हर साल एक कडोर से ज़्यादा लोग market में graduate होके आते हैं लेकिन सरकारी और private दोनों sector को भी मिला दिया जाए तो मातर 27% की employment ratio यानि हर साल करीब 70 लाग से ज़्यादा लोग बेरोजगार हो रहे हैं क्यों वो educated है their graduate क्यों हो रहे हैं क्योंकि opportunity की कमी है आज मौके नहीं है नोक्रिया में तो आज अगर हम ये चाहें कि हम अपने सपनों को नोक्री के माद्यम से पूरा कर सकते हैं तो नहीं हो सकता क्योंकि नोक्री के लिए special talent की जरूरत हो सबसे खास talent होते हुए भी लोग की उनकी जरूरत का नुसार नोक्रिया नहीं मिलती वो समझाते की जिन्दगी जीते हैं तो कुछ लोग business का रास्ता चूज करते हैं लेकिन आज आज आप देखिए एक अच्छा business करने के लिए investment करना पड़ेगा आप सोच के देखिए क्या हमारे पास इतने पैसे हैं कि हम investment करके बहुत बड़ा business खड़ा कर सके और अगर गलती से हमने कर भी दिया तो हर investment में एक risk factor होता है अब आप सोचिए अगर हमने लोन लेके गर्जे लेके गहने गिर भी रखके किसी तरीके से अगर बिजनस की शुरुआत कर भी दी किसी कारण वस अगर वो धंदा नहीं चला तो क्या होगा हमारा ये भी सोचने की जरूत है आज कुणिया में कोई भी बिजनस कीजिए गला काट परतियस परदा है आज हालात ऐसी है कि अगर दो भाईों ने एक दुसरे के बगल में जुते का सोरूं खोल दिया है तो पहला भाई कभी नहीं चाहेगा कि कस्टमर मेरा दुकान छोड़के तो उसके दुकान में जाए अगर आपको इनया बिजनस शुरू करते हैं तो उस बिजनस को चलाने के लिए आपको समय देना पड़ता है और बिजनस वर्ड में आप आगे तभी बढ़ सकते हैं जब आपके पास इस्पेसल टाइलेंट है यही वज़ा है मेरे दोस्त कि आज हजारों लोग पैसे इन्वेस्ट करके बिजनस की सुरुआत को करते हैं लेगिन उनकी स्टाट अप लगातार खतम हो जाती है तो ऐसे समय में कौन से ऐसी अपउर्चनिटी है कौन से ऐसा बिजनस स्कोप है जो हमारे काम का है बोला जाता है किसी भी काम को करने से ज़्यादा जरूरी है उस काम को सही समय पे करना आज एक ट्रेंड की बात मैं आपको बताता हूँ 1985 का जो दसक था वो प्लास्टी का जमाना था यानि उस दसक में जिन लोगोंने पैसे कमाने के लिए प्लास्टिक इंडस्टी को अपना माद्यम बनाया उन्होंने बहुत अच्छे पैसे कमाया लगी नाप बताईए कि आज के डेट में प्लास्टिक कुद्धोग में काम करके कोई पैसा कमा सकता है नो क्योंकि trend जा चुका है आज government कैसी rule regulation आई है जहांपे plastic band करने की बात की जा रही है 1960 के दसक में oil industry market के अंदर आई थी उस समय जिन लोगों ने कुएक एक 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 कुएक उपर अपना agreement किया आज वो लोग कड़ोरो तो मारतु सुजुकी की उस दौर में अगर हम बात करते हैं तो Ford जैसी company market के अंदर आई और उन्हेंने खुब पैसे कमा है आज अगर आप चाहके भी automobile industry के अंदर कदम रखते हैं तो पैसा नहीं कमा सकते हैं क्योंकि ये trend जा चुका है जिनको इस industry में कबजा जमाना था उन्होंने कबजा जमा लिया है 1980 का दौसक computer industry के अंदर था और उस दौर में जिन लोगोंने computer industry के अंदर पैसा लगा है computer industry में जिन्होंने invest किया starting शुरू किया उन्होंने खुब पैसे कमा है चाहे आप Apple की बात कीजिए चाहे आप HP की बात कीजिए चाहे आप Dell की बात कीजिए Microsoft की बात कीजिए यह जितने भी लोगोंने अच्छे पैसे कमाए यह उसी समय जिन लोगोंने काम किये थो उन्होंने भी ऐसे पैसे कमाए 1980 के दसक में एक दौर था आपने देखा होगा लोग computer institute खोल के भी पैसे कमा लिया करते थे लोग बड़े-बड़े computer के छोटे-छोटे institute खोल के 20-20 रुपे पर घंटा 30-30 रुपे, 40-40 रुपे पर घंटे का भी समय लगा के वहां से बहुत अच्छे पैसे कमा लेते थे लेकिन क्या आज संभव है क्यों? क्योंकि वो trend खतम हो गया आज वो trend नहीं है जब insurance sector market में नहीं नहीं आई थी 2000 के दसक में तो हर इंसान insurance agent बनना चाता था लोगों को insurance कराते थे और लोग बहुत पैसा कमा है लेकिन आज के rate में insurance sector में पैसा नहीं कमा सकते क्योंकि insurance sector में जितने भी लोग पैसा कमाते हैं वो ये चेक करते हैं कि कौन सा अच्छा agent है जो हमारे पैसे को invest करके regulate कर सकता है आज सारी बैंकों ने अपने अपने insurance को regulation के लिए अपने insurance के अंदर एक एक ब्रांच खोल के खड़ा कर दिया है आज वो इसको अपनी है और मेरे दोस्त बोला जाता है 2010 and onward direct selling industry हिंदुस्तान के अंदर आया 2016 में जब इस industry की guidelines आई 2021-2022 में जब इस industry के rules आये हैं तो आज ये industry हिंदुस्तान का सबसे current trend बना हुआ है और ये क्यों normal बात रहे है मैं आपको एक छोटा सा data दिखाता हूँ आज अगर इस industry की growth rate की बात किया जाए 2017 में ये industry 15,35,000 कड़ोर की थी 2019 में 18,20,000 कड़ोर की industry थी और आज 2021 onward COVID के समय में 19,20,000 कड़ोर की industry खड़ी हो गई अकेले अगर मैं हिंदुस्तान की बात करूँ तो आज industry जहां 2017 में 10,551 कड़ोर की थी आज 2021 तक ये industry 24,000 कड़ोर की हो चुकी है और मेरे दोस्त के पीमजी के डाटा बताता है कि direct selling industry 2025 तक 65,450 कड़ोर की industry होने लिए एक बर सोच के देखिए जब ये industry 65,450 कड़ोर की होगी तो इस industry में काम करने वाले लोग कितने बड़े लेवल पे जाएंगे तो क्या इस industry को हलके में लेने लाइक है क्या इस industry को हमें हलके में लेना चाहिए मेरे दोस्त ये industry कितनी प्यारी है मैं आपको कुछ अच्छी अच्छी point बताता हूँ सबसे पहला चीज़ कर लोगे या तक किसी को बेच के आप 20% का पैसा कमा लोगे यानि अगर zero investment है तो कोई रिस्क है कोई चांसे से डुबने का बिलकूल नहीं दुनिया में अगर लाख रुपे का बिजनस करना है तो पांच लोगों को आपको अपने अंडर में employee रखना पड़ेगा और उन employee को पैसा देना पड़ेगा आज employee को पैसा देने के चक्कर में लाखो बिजनसमेन करजे मा जाते हैं लेकिन हमारा बिजनस कितना प्यारा है कोई employment employment का कोई लफड़ा नहीं है आज आपने बिजनस सुरू किया कल आपके डाउन में दो बंदे आ जाते हैं आपको कोई पैसा नहीं देना है पैसा कौन देगा company पैसा कौन देगा company अगर उन लोगों ने दो दो घंटा काम की आपके लिए चार घंटे का काम होगा कल आपके साथ में दस लोग आ जाते है दो दो घंटा काम करें चालिस घंटा ये कलौती ऐसे इंड़स्टी है मेरे दोस्ट जहां पे लोग free of cost आपके लिए काम करते है उनको पैसा देने की जरूरत नहीं ये manpower की ताक्कत देती है direct selling industry इस दुनिया में लोगो को सबसे बड़ी नफरत अगर किसी से होती है नौकरी में तो होता है boss से लेकिन यहां पे कोई आपका boss है यहां पे जो आपका applying है आपका साथ ही वो business partner है कभी असानी होगा कि अगर आप काम करेंगे और पता नहीं बहुत सारी चीज़े legal liability से निकलना परता है लेकिन हमारे business में कितना आसान काम है आपने अपना अधार कार्ट, pen card दिया आपके KYC अपडेट हुई bank KYC आपने दिया आपकी KYC अपडेट हुई और हमारा काम होस हो गया आप left right में जितना भी sale करते हैं उसके बदले में 5% tedious cut के आपके account में पैसे आ जाते हैं yes or no without any legal ability work from home कोई pressure नहीं है आप चाहो तो ground में काम करो और आपने घर में काम करो flexible working hour आपको सोचे नहीं कि जरूवत नहीं है मैं कितना घंटे काम करू और ये वज़य है ये एक housewife भी इस business को कर सकता है एक job करने वाला इंसान भी part time भी इस business को कर सकता है और एक इंसान इस a career भी आपकी मर्जी आप कितने घंटे काम करो कोई pressure नहीं है flexible working hour इस business के अंदर है time compounding through the replication आप इस business में बोला जाता है पैसे कमाने के एक ही फर्मूला है time is directly proportional to money जो इंसान जितना ज़्यादा घंटे काम करेगा उसके लिए उतना ज़्यादा पैसे आएंगे लेकिन लोगों का time खरिदने के लिए हमें पैसा खर्च करना पड़ता है ये clothiest industry है जहां पे without any investment बीना पैसे खर्च की आप लोगों का समय खरिद सकते हैं